हेलो व्हाट्सअप गाइस, आज हम इस वीडियो में देखेंगे Axios in React version 19 in 20 minutes. Believe me guys, सिर्फ 20 मिनट में मैं आपको बताऊंगा कि Axios की मदद से आप कैसे data फेच कर सकते हो, Axios का डेफिनेशन, इसके advantages over fetch API and practical knowledge हम देखेंगे। एंड बेस्ट पार्ट, मैं आपको दो तरीके से बताऊंगा कि आप Axios में data को कैसे फेच कर सकते हो। एक नॉर्मल तरीका जो हर कोई यूज़ कर रहा है, सेकंड है आपका प्रोफेशनल तरीका जो बहुत कम लोगों को मालूम है, जो बेसिकली प्रोफेशनल उसका ही प्रीफर करते हैं, क्योंकि उसकी मदद से data को फेच करना, बेसिकली कर्ल ऑपरेशन या आपका जो भी HTTP request है उनको हम बहुत इजीली हैंडल कर सकते हैं। So guys, are you excited? Because I am super excited. तो वीडियो को आप एंड तक जरूर देखिएगा। एंड गाइस, अगर आपकी वीडियो पसंद आता तो लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। ऑलराइट गाइस, तो बिना किसी देर का अब हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हम ये समझ लेते हैं व्हाट इज Axios. आप बहुत क्लियरली देख सकते हो गाइस, Axios का क्या मतलब होता है। इसका मतलब है it, Axios is a promise based HTTP library. I know आप में से बहुतों को यहाँ पे डाउट आ रहा होगा कि ये प्रॉमिस बेस्ड HTTP library का क्या मतलब होता है। इसका सिंपल मतलब ये होता है कि अब जो ये Axios है ये आपके प्रोमिसेस का यूज करता है to handle your HTTP request and then response. अब ये रिक्वेस्ट एंड देन रेस्पॉन्स क्या होता है हम आगे थोड़ी देर देखेंगे जब हम प्रैक्टिकल करेंगे, बट एटलीस्ट इतना तो पता चल गया Axios यूज करता है प्रोमिसेस का to handle your HTTP request and response, and जिसकी मदद से that helps you easily communicate with servers और API over the internet. ठीक है, एंड इसका सिंपल काम क्या है मैं आपको बताता हूँ। देखो, it allows your website और ऐप टू सेंड और receive data from a server. तो इसका सिंपल मतलब यही हुआ कि ये अब आपके वेबसाइट को एक पावर देता है जिसकी मदद से आपका जो सर्वर में data है उसको आप रिक्वेस्ट कर सकते हो या तो अपना खुद का data सर्वर को सेंड कर सकते हो। It's alternative of your fetch API. ठीक है, एंड सेम वही चीज़ है। <laughs> अच्छा, यहीं पे बताया हुआ है, it's like you are fetching information, submitting forms data और updating content without reloading the entire page. And that is the beauty of your like React application also, right? बिना पेज को रिलोड करे ही आपका data को दिखा देना, एंड that's why React आपका कहलाता है सिंगल पेज एप्लीकेशन। एक सेकेंड, इसके एडवांटेज बताने से पहले मैं आप लोगों को दिखाना चाहता हूं कि आज हम क्या क्रिएट करने वाले। तो गाइस ये आज हम क्रिएट करेंगे, लेकिन आपको लग रहा होगा बस इतना सा ही, तो मैं ये बताना चाहूँगा सिर्फ इतना आपका कैसा दिखाई देता है इन रियल लाइफ। तो आ, मेरा जो React वर्जन 19 हमने कर लिया कंप्लीट, देन हमने इसमें React वर्जन का जो लेटेस्ट है React राउटर सॉरी वो भी हमने कर ली, जिसमें डायनेमिक राउट एंड सब कुछ देखा, एंड जिसकी मदद से हमने इस वेबसाइट को बनाया एंड मैं इसको लाइव होस्ट कर चुका हूँ। तो कुछ जो आपको ऐसा दिखाई दे रहा था, एंड यहाँ पे मैंने इस data को फेच करने के लिए फेच एपीआई जो कि आपका इनबिल्ट जावा आपको प्रोवाइड कर, आई मीन JavaScript प्रोवाइड करता है, उसका यूज़ किया था। एंड इस पर मैं फर्दर क्लिक करता हूँ तो मुझे फर्दर उसका और जो डिटेल्स है वो दिखाई देता है, and that's possible because of our dynamic route जो हमें लाइक React राउटर प्रोवाइड करता है। तो आज मैं आपको ये वीडियो में बताऊंगा जो हमने फेच की मदद से की थी उसको आप बहुत ईजिली कैसे Axios की मदद से कर सकते हो। तो यहाँ पे जो मैंने data फेच की है यहाँ पे मैंने Axios की मदद से की है, एंड बहुत सारे इसके एडवांटेजेस है, क्या है मैं आपको बताता हूँ।
तो आप बहुत क्लियरली देख सकते हो why we need to choose Axios over your fetch API. तो गाइस आप देख सकते हो यहाँ पे एक तो सबसे ज़्यादा सिंपल बात यह है, we have very easier syntax. Axios का जो सिंटैक्स है एकदम ईजी है एंड एकदम क्लीन होता है। And the second best part है कि हमें data को कन्वर्ट करना नहीं पड़ता इनटू जेसन, ये ऑटोमेटिक हमें करके देता है। एरर हैंडलिंग बहुत ईजिली अब हम कर सकते हैं एंड हमें जो, अ, ओल्ड ब्राउजर है वहाँ पे भी Axios का सपोर्ट हमें मिलता है। ऑलराइट गाइस, तो एटलीस्ट इतना आपको पता चल गया। एक सिंपल भाषा में मैं आपको ये बोलूँ तो alternative of your fetch API, जहाँ पे आपको अब जेसन में data को कन्वर्ट करने की नीड नहीं है एंड ये हमें एरर हैंडलिंग में सपोर्ट करता है एंड ओल्डर ब्राउजर में ये बहुत हेल्पफुल है एंड बहुत सारी चीज़ें हैं, ठीक है। तो, अ, आप देख सकते हो मैं अपने वी एस कोड एडिटर पे आ गया हूँ। तो गाइस कैसे करेंगे, N P M create, uh, Vite at the rate latest, ठीक है। द मोमेंट आप ये लिखते हो तो आपको इस तरीके से आ जाता है। आप यहाँ पे लिख दीजिए सिंपल इस तरीके से Axios at the rate, uh, YouTube, हमें चाहिए React, हमें चाहिए JavaScript and this is it. तो गाइस सी डी, Axios यूट्यूब पे आपको जाना है, then you need to write N P M install. अब आप सोचो कि मैं ये क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि ये मुझे इन्होंने बोला है। यहाँ पे आप देख सकते हो पहले ये कमांड, देन ये, देन ये, ठीक है। तो मैं एंटर हिट कर रहा हूँ। जब तक इंस्टॉल हो रहा है मैं आप लोगों को एक चीज़ दिखाना चाहता हूँ and that is if you don't know guys, अभी मैंने क्या किया तो हमारा React वर्जन 19 जो अभी तक स्टेबल हुआ भी नहीं है, इन कमिंग फ्यूचर आने वाला है, मे बी 2025 में स्टार्ट हो जाएगा, तब आपको बहुत हेल्पफुल होने वाला है क्योंकि मैं ऑलरेडी वो यूज़ कर चुका हूँ। तो मैंने आपको पूरा कंप्लीट बताया, जरूर चेकआउट कीजिएगा। या ऑलराइट, ये मेरा काम हो चुका है। Now you need to do is like simple N P M run and then dev, ठीक है। लेकिन वो करने से पहले गाइस हम Axios में काम करें तो हमें Axios की लाइब्रेरी को भी, आ, यूज़ करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो it's simple N P M install Axios. तो आप इसको कॉपी कीजिए, क्लियर कर देता हूँ, आके आप पेस्ट कर दीजिए। तो द मोमेंट ये आप, आप करते हो तो आपका ये काम खत्म। अब मैं यहाँ पे N P M run and then dev लिख के ये मेरा रन करेगा 5174 में। मैं अगर यहाँ पे चलता हूँ तो अब आप देख सकते हो ओपन फोल्डर पे कुछ भी दिख नहीं रहा है। तो एक काम करते हैं, इसको, आ, मैं फिलहाल थोड़ी देर के लिए क्लोज कर रहा हूँ। सो गाइस मैं क्या करूँगा अब यहाँ पे कोड एंड देन डॉट, तो इससे होगा ये कि मैं डायरेक्टली जहाँ पे मैंने अभी अपने प्रोजेक्ट क्रिएट की मैं वहाँ पे आ जाऊँगा। तो पुराने वाले को मैं हटा रहा हूँ, मैं इसको येस कर दे रहा हूँ एंड बूम गाइस सी आप देख सकते हो यहाँ पे सब कुछ है। And here we have this, uh, package dot JSON file, जहाँ पे आप देख सकते हो we have this Axios. And don't worry, ये जो React फिलहाल अभी 18.3 दिखा रहा है, जस्ट, uh, आप ये वाला वीडियो प्लीज़ चेकआउट कर लीजिएगा, माई सेकेंड वीडियो। uh, ये आप कैसे वर्जन 19 में कन्वर्ट कर सकते हो, बस आपको वो करना है सिंपल। एंड अगर आप फ्यूचर में देख रहे हो तो वर्जन 19 हो चुका है, तो ये वर्जन 19 का ही आप पार्ट समझ लीजिए, ठीक है। ऑलराइट, तो सबसे पहले हम सोर्स ऐप डॉट जेएसएक्स पे चलते हैं। इसको मैं हटा रहा हूँ, यहाँ पे जल्दी से मैं कर लेता हूँ कॉन्स्ट, ठीक है। components है तो ऐप पे चलते हैं, एंड लेट्स रिटर्न एक एच वन। मैं यहाँ पे चलता हूँ, export not debugger, export default and simple आप यहाँ पे ऐप को हटा दीजिए, ठीक है। And index dot C S S को मैं कम्प्लीटली गाइस हटा रहा हूँ, app dot C S x को मैं कम्प्लीटली हटा रहा हूँ, ठीक है। So we have this app dot J S X and project जो है हमें इसको रन करना होगा। So N P M run and then dev, ठीक है। तो अभी तक हमने जो भी किया कुछ भी न्यू नहीं था, एकदम पुराना वही घिसा पिटा जो हम करते आ रहे हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पे चलता हूँ, सो इट्स अ 5174। तो आप देख सकते हो गाइस मुझे हेलो Axios आ गया है। ऑलराइट, तो अब मुझे ये क्रिएट करना है, ठीक है। मैं ये कैसे क्रिएट कर सकता हूँ, देखो बहुत ईजी है। तो सबसे पहले तो गाइस हमें data चाहिए होगा, तो data हम कैसे गेट करेंगे, तो मैं ऐप पे क्या करूँगा, मैं एक न्यू component क्रिएट करता हूँ जिसका नाम मैं मूवी रखने वाला हूँ, ठीक है, सिंपल। अब मैं क्या करूँगा, मेरा ये जो सोर्स फोल्डर है यहाँ पे एक न्यू फोल्डर क्रिएट कर रहा हूँ जिसका नाम होगा पेज, पेजेस। उसके अंदर एक न्यू पेज क्रिएट करता हूँ जिसका नाम होगा मूवी डॉट जे एस एक्स, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले आप देख लीजिएगा इस export const we have this movie, curly braces देना भूल गया। एंड यहाँ पे अब आपको लिखना होगा रिटर्न एच वन मूवी, ठीक है। अब हमने एक्सपोर्ट की, अब मुझे यहाँ पे वापस जाना पड़ेगा एंड मूवी को आप मुझे इंपोर्ट करना पड़ेगा, दिस इज इट. तो अभी तक भी एकदम सिंपल था। अब इस मूवी वाले में मुझे क्या करना है गाइस, मुझे data को फेच करना है, वो एपीआई का data. Const API will be equal to ये इस तरीके से, ठीक है। एंड मैं यहाँ पे चलना पसंद करूँगा इस तरीके से, दिस इज इट. सो ये मेरा एपीआई है। अब मुझे इस एपीआई को Axios की मदद से फेच करना है, गेट करना है। कैसे करेंगे देखो, तो सबसे पहले guys we need to write Axios and Axios को आपको ऊपर इंपोर्ट भी करना पड़ता है फ्रॉम योर Axios लाइब्रेरी। इसके अंदर एक मेथड, मेथड होता है जिसका नाम है गेट, ठीक है। एंड उस गेट मेथड के अंदर आपको उसका जो यूआरएल है उसको एंटर करना पड़ता है जिसका data आपको फेच करना है। तो वो ऑलरेडी मैंने एपीआई करके जो मेरा कांस्टेंट वेरिएबल है वहां पे रख दी, ठीक है। अब ये एक प्रॉमिस रिटर्न करता है, so we need to wait, ठीक है। एंड देन अब जब वो data हमें मिलेगा तब मैं क्या करूंगा, उसको एक कांस्टेंट वेरिएबल पे स्टोर कर दूंगा जिसका नाम होगा रेस्पॉन्स, ठीक है। अब एक चीज़ आप मुझे बताओ कि ये आपको लाइन पता चल गया, right, this is nice, but जब हम React में काम करते हैं तो हम डायरेक्टली इस तरीके से नहीं लिख सकते। अब मैं आपको बताता हूँ, तो इसको फिलहाल थोड़ी देर के लिए मैं कमेंट करता हूँ। मैं क्या करता हूँ, एक यूज इफेक्ट यूज़ करने जा रहा हूँ। मेरा, मैं ये चाहता हूँ कि जब भी मेरा ये पेज लोड हो तब ये ऑटोमेटिक अपने आप ये जो आ, मेरा फंक्शन है, ये जो data है Axios फेच कर ले, ठीक है। एक डिपेंडेंसी एरे लगा देता हूँ एंड मैं कुछ भी यहाँ पे एंटर नहीं कर रहा, इट मीन्स मुझे सिर्फ for the very first time चाहिए, उसके बाद मुझे बिल्कुल भी छेड़छाड़ नहीं करनी है, री-रेंडर नहीं करना है।
मैं यहाँ पे एक फंक्शन को कॉल करना चाहूँगा, गेट मूवी data, ठीक है। मैंने एक फंक्शन यहाँ पे कॉल कर दी, ये अब आपको मालूम है फर्स्ट टाइम पेज लोड करेंगे यूज इफेक्ट चलेगा एंड ये जो फंक्शन है वो कॉल हो जाएगी। तो ये जो फंक्शन है let's define this function over here and इस तरीके से। अब ये जो पार्ट है मैं यहाँ पे रखूंगा, लेकिन उससे पहले ये ऑलवेज एक बेस्ट तरीका है, अगर आप एसिंक अवेट यूज़ कर रहे हो तो ट्राई कैच जरूर यूज़ कीजिए फॉर एरर हैंडलिंग। तो कंसोल डॉट लॉग एंड मैं यहाँ पे वो जो आपका एरर है वो मैं पास कर देता हूँ, दिस इज इट। अब ये जो कोड है आपको ट्राई के अंदर लिखना है एंड अब आप इसको कमेंट जो है हटा देना है। एंड जब भी आप कभी भी प्रोमिसेस के साथ डील करते हो देन आप डायरेक्ट प्रॉमिस यूज कर सकते हो and that is nothing but आपका वो dot then and then dot catch if you remember. And उसको ओवरकम करने के लिए हम यूज करते हैं एसिंक अवेट। एंड हम कभी भी सिर्फ अवेट नहीं बोलते, हम क्या बोलते हैं एसिंक अवेट। तो अवेट यूज करने के लिए आपको वो फंक्शन को एसिंक्रोनस बनाना पड़ता है। सो इस तरीके से एसिंक एंड देन अवेट, ठीक है। अब आपका काम खत्म। मैं जल्दी से आप लोगों को ये जो रेस्पॉन्स है इसको मैं कंसोल करके दिखाता हूँ एंड ये जो मेरा यूज इफेक्ट है उसको मैं ऊपर इंपोर्ट कर लेता हूँ फ्रॉम आवर React लाइब्रेरी। तो अब ये जो रेस्पॉन्स इसमें मुझे क्या मिल रहा है मैं आपको दिखाना पसंद करूंगा। यहाँ पे एक बार मैं रिफ्रेश कर देता हूँ एंड बूम गाइस सी, ये देख लीजिए, ठीक है। मैं data को फर्दर डिस्ट्रक्चर कर रहा हूँ एंड सर्च को मैं फर्दर ओपन कर रहा हूँ। तो अब आप बहुत क्लियरली एक सेकेंड एक काम कर लेता हूँ, इसको फिलहाल के लिए हटाता हूँ मैं। सो गाइस अब आप बहुत क्लियरली देख सकते हो, जस्ट बिकॉज आप Axios यूज़ कर रहे हो data को फेच करने के लिए, अब आपको एक कॉन्फ़िगरेशन data, data के अंदर सर्च एंड इसमें आपके एक्चुअल पूरा एपीआई का वो जो चाहिए मूवी data वो सब कुछ इधर है। देन आपको हेडर्स का इन्फॉर्मेशन पता चल रहा है, request status and then status text. ये देखो आपको ये सब कुछ एन टू हंड्रेड मतलब एकदम ओके, एकदम करेक्ट है, इतना सब कुछ आपको ये प्रोवाइड करता है Axios. अब मुझे data एंड देन सर्च के अंदर जाना होगा, ठीक है। मैं क्या करता हूँ, response dot data dot and make sure S इसमें कैपिटल है, ठीक है, सर्च। अगर मैं इतना करता हूँ तो ये देखिए मुझे data भी आ गया। सो आपने एक ब्यूटी देखी यहाँ पे, जब हम एडवांटेजेस पढ़ रहे थे तब यहाँ पे इन्होंने दो चीज़, एक चीज़ बताया था, that is automatic JSON transformation without extra code. अगर आप फेच यूज़ करते आपको क्या करना पड़ता, उस रेस्पॉन्स को भी response dot JSON method use करके फिर आपको data मिलता था। बट इन Axios वो, वो एक लाइन लिखने की अब नीड नहीं है, ऑटोमेटिक जेसन को ट्रांसफॉर्म कर दे रहा है। एंड सेकंड एक syntax, easier syntax and cleaner code, वो भी आपने देखा कितना ईजी है ये, राइट। तो इसको मैं हटाता हूँ। अब ये जो data है, चलो data तो आपको मिल गया, बट इन React उस data को आप स्टोर कहाँ करोगे, हम एक स्टेट वेरिएबल में करते हैं। For that let's create one state variable and मैं data लिख देता हूँ and let's we have a set data, ठीक है। एंड गाइस अब ये आप मत बोलना ये क्या है use effect and all, because ये एक हुक है सिंपल एंड ऑलरेडी ये सबके ऊपर मैं वीडियो अपलोड कर चुका, आपको मालूम है, right. And make sure use state को भी आपको इंपोर्ट करना है फ्रॉम आवर React. नाउ अब ये जो सेट data है जस्ट कॉपी एंड यहाँ पे अब आपका ये जो रेस्पॉन्स डॉट आपका ये जो data डॉट आपका ये जो सर्च है, दिस इज इट, ठीक है। तो अब द मोमेंट हम इस पर अपडेट कर रहे हैं इसकी वैल्यू हो जाएगी चेंज, एंड ये चेंज हुआ तो वापस मेरा एक कंपोनेंट री रेंडर हो जाएगा। बट डोंट वरी, ये इसको कुछ प्रॉब्लम नहीं होने वाला क्योंकि हमने एरे डिपेंडेंसी यूज़ की है। It will run only on our first time जब हम पेज को लोड करते हैं, ठीक है। ये मेरा काम हो गया। अब इस डेटा में हमें सारा डेटा मिल रहा है। अब इस डेटा की मदद से मुझे वो लूप चलाना होगा, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, इसको हटा रहा हूँ, ठीक है। So let's go with U L, यहाँ पे इस तरीके से data. And I know guys, अब ये भी आई होप आपको आइडिया है कि बहुत इजीली हम इस तरीके से लूप चला सकते हैं। एंड यहाँ पे मैं चलता हूँ करंट एलिमेंट, आई होप आप लोगों को स्क्रीन मेरा क्लियर दिख रहा हो, ठीक है। Let's go with return and मैं अब यहाँ पे एक और कंपोनेंट क्रिएट कर रहा हूँ ताकि ये एकदम खिचड़ी ना हो जाए। सो मेक श्योर जितना आप क्लीन बना सकते हो अपने कोड को, है ना, एंड की कभी भी मत भूलना। एंड इस करंट एलिमेंट में अगर मैं आपको दिखाऊं, we need to pass an unique ID उस की के अंदर। तो यूनिक आईडी हम क्या दे सकते हैं, अगर आप ध्यान से देखोगे, so this are the properties जो हमें मिलती है, poster, title, type, year and then I M D B I D something. तो इसमें से कौन सा ऐसी एक प्रॉपर्टी है जो आपको लग रहा है कि हाँ ये यूनिक हो सकता है? ऑब्वियसली आपकी ये वाली property that is I M D B I D. तो इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ एंड यहाँ पे करंट एलिमेंट डॉट वो मैंने पेस्ट कर दी। एंड साथ ही साथ मूवी data बोल के अब ये पूरा करंट एलिमेंट भी तो मुझे पास करना पड़ेगा, ठीक है। ऑलराइट, अब सोर्स फोल्डर के अंदर मैं एक कंपोनेंट क्रिएट कर रहा हूँ, बेसिकली कंपोनेंट करके एक फोल्डर क्रिएट कर रहा हूँ। उसके अंदर एक और फोल्डर मैं यूआई बोल के क्रिएट कर रहा हूँ। उसके अंदर अब एक, एक फाइल क्रिएट करूँगा कार्ड डॉट जे एस एक्स, ठीक है। अब तो सबसे पहले इसको एक्सपोर्ट कर लीजिए, कॉन्स्ट आपका कार्ड, ठीक है। एंड गाइस जादू देखना चाहोगे? And boom guys, see here is the जादू। एंड जादू ये था कि मैंने ऑलरेडी इतना सारा कोड जो है कॉपी पेस्ट कर दी, क्योंकि Axios का तो कुछ है भी नहीं, Axios का लेना देना ही नहीं है इससे, ये ना आपका React का लेना देना, React का सिर्फ इस जगह पे आपको लेना देना था, जो कि फिलहाल अभी आपको ध्यान नहीं देना है। ये बेसिकली हमारा जो प्रीवियस वीडियो का था उसका ये पार्ट है, बट फिलहाल अभी आप इतना बस सोचिए ये पोस्टर, ये वैल्यू एंड ये वेरिएबल मुझे कहाँ से मिल रहा है। ऑब्वियसली कहाँ से मिलेगा, ओवर here. तो मूवी data को मैं डायरेक्टली डिस्ट्रक्चर कर लेता हूँ यहाँ पे, ठीक है। एंड ये जो पार्ट है इसको भी मैं फर्दर डिस्ट्रक्चर कर लेता हूँ। कॉन्स्ट आपका ये सॉरी करंट ऐसा करके तो कुछ है ही नहीं, पोस्टर है, and we have comma I M D B I D from where, from our movie data, this is it, ठीक है। अब इस तरीके से हमारा ये काम हो गया। एंड ये जो मुझे एरर यहाँ पे थ्रो कर रहा है ना, ये ई एस लिंट के थ्रू होता है, तो क्विक फिक्स एंड uh, ये दिखा रहा है disable React prop type for entire file. हालांकि ये एक uh, हम लाइक हमारा ये जो विट कॉन्फिग वाला जो फाइल है या ई एस लिंट, यहाँ पे भी हम उसको ऐड कर सकते थे, बट कोई नहीं, uh, मेरा ये काम हो गया है। मूवी पे वापस आपको आना होगा। ये जो कार्ड है Control and then space and then enter. Obviously आपको इंपोर्ट करना ज़रूरी है, राइट, इस तरीके से, ठीक है। तो अब मैं इसको यहाँ पे चलता हूँ and oh my god, see is it ours या तो गाइस आप देख सकते हो कि मेरा काम तो हो गया, कितनी ईजिली मुझे मेरा डेटा मिल गया है ना। बट एक चीज़ है जो मैं जल्दी से यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ आप लोगों के लिए, दैट इज़ एक क्लास नेम है, ताकि ये साइड बाय साइड आए, ठीक है, वो साइड बाय साइड आ जाए। उसके लिए मैं क्या करता हूँ, जस्ट मेरा ये इस जगह पे ना कुछ क्लासेस है जो मैंने ऐड करके रखी है, डोंट वरी आपको मिल जाएगा। एंड सी गाइस कितना प्यारा मुझे लग रहा है, तो ये है ना कितना ज़्यादा औसम, यूँ चुटकी में हमने डेटा पा लिया। लेकिन यहाँ पे अभी भी कुछ चीज़ें हैं, जैसे ये better built in error handling, इसका क्या मतलब होता है मैं आपको बताता हूँ। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको बताता हूँ, सो, uh, मेरे पास ये कोड है जिस पे अगर आप ध्यान से देखोगे, सो फर्दर ये जो एरर है उसके अंदर भी हमारे पास और कुछ प्रॉपर्टीज है जिसका आप यूज़ कर सकते हो, जैसे error dot message, error dot response dot status, error dot response dot data. तो सबसे पहले तो आपको बताएगा कि स्टेटस क्या है, वही जैसे मैंने दिखाया था ना 200 मिल रहा था, तो एरर के केस में 400, 404 कुछ वैसा आएगा। मैसेज क्या है और उसका डेटा क्या है, ये तीन हमें चीज़ें पता चलने वाली है। लेकिन कब, जब लेट से ये जो एपीआई की ये जो हमारी पैरामीटर है, है ना, this is this is like your query string after question mark and ये आपकी पैरामीटर एंड उसकी वैल्यू। तो लेट से एपीआई की जो इसका एक्चुअल है, मैं ना यहाँ पे एस ऐड कर देता हूँ। तो मैं क्या, मैंने क्या किया मैं बता रहा हूँ। तो ये एपीआई की है, A P I and then K E Y होता है, मैंने एक एक्स्ट्रा एस ऐड कर दी यहाँ पे, ठीक है। तो अब कंट्रोल एस सेव कर रहा हूँ, यहाँ पे मैं चल रहा हूँ एंड uh, इस जगह पे मैं इसको एक बार रिफ्रेश कर देता हूँ। तो मुझे अब कुछ यहाँ तो मिलेगा नहीं, बट कंसोल पे अगर मैं चलता हूँ एंड मैं एक और बार रिफ्रेश कर दूँ एंड बूम गाइस, देखो डबल डबल तो आपको मिलेगा क्योंकि स्ट्रिक्ट मोड ऑन है, बट मेन ये है कि लास्ट के ये जो तीन आपको दिखाई दे रहे हैं that is this particular code, ये तीन हमें मिल रहा है बिकॉज ऑफ योर Axios, जहाँ पे मैसेज बता रहा है request failed with status code 401, status code ये, रेस्पॉन्स है आपका फॉल्स एंड डेटा क्या बता रहा है एरर में, नो एपीआई की प्रोवाइडेड। अब थोड़ा इजी हो गया, अच्छा एपीआई की प्रोवाइड नहीं किया गया है तो हमें माइंड में क्या आएगा, एक बार चेक कर लेता हूँ, ये भगवान एपीआई की तो दी है मैंने, फिर कहाँ क्या हो गया, अच्छा यहाँ पे एपीस हो गया तो मैं एस हटा देता हूँ एंड ये देखो अब मैं रिफ्रेश करूँगा, एरर ना एरर चला गया वो, ठीक है। तो ये तो था नॉर्मल तरीके, बट प्रोफेशनल्स या जो मोस्टली लोग you know जो फ्रीलांस या जो बड़े बड़े प्रोजेक्ट में जब वो Axios का यूज़ करते तब वो लोग कैसे Axios यूज़ करते वो मैं अब आपको बताता हूँ, ठीक है। ज़्यादा कुछ डिफरेंस नहीं है, बट क्या डिफरेंस है मैं आपको बताता हूँ। मैं सपोज यहाँ पे गया मैं चलता हूँ सोर्स फोल्डर पे, मैं एक न्यू फोल्डर क्रिएट करता हूँ जिसका नाम होगा सर्विसेज एंड उसके अंदर एक न्यू फाइल क्रिएट करता हूँ। Let's go with get service, क्योंकि हमें सर्विस गेट करना है फिलहाल अभी के लिए, ठीक है। ऑलराइट, ठीक है। तो मैंने सर्विसेज फोल्डर का नाम इसलिए रखा है क्योंकि आप ये समझ सकते हो कि Axios की मदद से मैं एक सर्विस जो है जिसकी आई मीन एपीआई का डेटा को गेट करना है या फिर वो रेस्पॉन्स भेजना, एक सर्विस है ना, तो वो मैं यूज़ कर रहा हूँ। नॉर्मल कन्वेंशन है सर्विसेज लिखने का जब आप Axios के साथ काम करते हो। सो गाइस यहाँ पे करना क्या होता है ना, हमें Axios का एक इंस्टेंस क्रिएट करना पड़ता है, ठीक है। So let's go with your Axios and automatic import होगी जो कि बहुत अच्छी बात है। And here we have one method called create. अब इक्वल टू आपको ऑब्वियसली इंस्टेंस क्रिएट करना है, तो वो जो इंस्टेंस है अब आपका वो एपीआई कहलाएगा एंड दिस इज इट, खत्म। अब ये जो क्रिएट मेथड है इसके अंदर हमें ऑब्जेक्ट पास करना पड़ेगा एज एन पैरामीटर एंड उसके अंदर भी एक और प्रॉपर्टी है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है and that is your base URL and it's an object. तो आपको इक्वल टू असाइनमेंट ऑपरेटर नहीं देना, आपको कॉलन देना। एंड यहाँ पे अब आपका ये जो एक्चुअल का जो बेस यूआरएल है इसको आप कॉपी कीजिए एंड यहाँ पे आके ऑल राइट ऑल राइट या ओवर here यहाँ पे पेस्ट कर दीजिए। तो एक्चुअल में बेस यूआरएल का मतलब तो ये होता है कि बेस लाइक ये क्वेरी स्ट्रिंग के बाद का डेटा ये आपको एक्चुअल में पास करना है यहाँ पे। बट हमारे केस में हम ना तो इसको अपडेट कर रहे, ना डिलीट कर रहे, ना मैं डेटा पोस्ट बेसिकली शेयर कर रहा हूँ, मैं तो खाली गेट कर रहा हूँ ना। तो मैं फिलहाल के लिए वो जो है वो भी मैं रख देता हूँ। अब नेक्स्ट स्टेप हमारा होगा ये कि हमें अब एक फंक्शन क्रिएट करना है जहाँ पे इस इंस्टेंस की मदद से हमें गेट मेथड को कॉल करके इसका जो डेटा है उसको प्राप्त करना है। कैसे, मैं आपको बताता हूँ। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे भी हमने वही किया था, इससे पहले भी हमने एक फंक्शन कॉल किया, उस फंक्शन में हमने ये डिफाइन किया था कि Axios की मदद से गेट मेथड को हमने कॉल की एंड जस्ट अभी गेट मेथड को द मोमेंट आप कॉल करते हो उसका काम ही यही है कि जो भी एपीआई आप प्रोवाइड करोगे वहाँ से वो डेटा प्राप्त कर लेगा एंड जेसन फॉर्मेट में कन्वर्ट करके वो दे भी देगा रेस्पॉन्स। तो यही सेम चीज़ अब हमें यहाँ पे करना है। कैसे करेंगे यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ। या दिस इज इट, मैंने इस तरीके से इसको कर दी, ठीक है। अब सबसे पहले अब जो भी मैं फंक्शन क्रिएट करूंगा ऑब्वियसली हर मेरे इस पर्टिकुलर एप्लीकेशन में हर एक पेज उसको यूज़ करना चाहेगा मे बी, राइट। तो दैट्स वाई एक्सपोर्ट कॉन्स्ट लिख देते हैं गेट मूवी, ठीक है, बस इतना लिख रहा हूँ मैं फिलहाल एंड मैंने इस तरीके से इसको रख दिया, ठीक है। अब ध्यान से देखना, वी नीड टू रिटर्न ये जो हमारा इंस्टेंस है एपीआई का डॉट गेट मेथड एंड इसको मैं एज इट इज छोड़ दूंगा। अब अगर इसको मैं एज इट इज छोड़ देता हूँ, इसका मतलब ये कि मेरा जो बेस यूआरएल है वो यहाँ पे ऑटोमेटिक आ चुका है। कहने का मतलब ये कि बेस यूआरएल क्या होता है, बेस यूआरएल तो एक्चुअल में ये होता है, किसी भी पार्ट का बेस यूआरएल ये है। तो मुझे क्या करना है, यहाँ पे आप ये समझ लीजिए कि मुझे मेरा यूआरएल ऐड करना होता है, लेकिन बेस यूआरएल ऑलरेडी मैंने ऐड कर दी, तो मैं यहाँ पे ये इस तरीके से कर सकता हूँ। पहले ये जो पार्ट था वो यहाँ था, अगर ये आप कंप्लीट कर दोगे तो आप इसको खाली छोड़ सकते हो, बट बेस्ट प्रैक्टिस ये रहेगा कि आप इस तरीके से कीजिए, क्योंकि ये नाव आपका एक बेस यूआरएल कहलाएगा। तो गाइस अब होगा ये कि हमारे किसी भी इस एप्लीकेशन के पेज में अगर मैं इस पर्टिकुलर फंक्शन को कॉल करूंगा तो बाय डिफ़ॉल्ट ये जो A P I dot get method है उसमें ये जो बेस यूआरएल पहले से ही इंक्लूडेड रहता है। एंड अब उसके बाद ये जो फॉरवर्ड स्लैश के बाद आप जो भी यहाँ पे पास करते हो उसको वो एट द एंड में अपेंड कर देता है। तो ये कुछ आपका रियलिटी में जब आ, कुछ ऐसा दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। बट ये अब देखने में बहुत ईजी हो गया ना, है कि नहीं। फिलहाल तो हमारा बहुत डेटा है इसलिए थोड़ा लंबा लग रहा है, बट गेट के लिए ये, पोस्ट के लिए कुछ अलग, you know जब most of the time let से आपको कुछ डिलीट करना होता है तो हम A P I dot delete, समझ रहे हो। एंड यहाँ पे क्या करेंगे गाइस, इस तरीके से एक आईडी भेज देते हैं यहाँ पे, आईडी या कुछ भी, मतलब आप समझ रहे हो। तो आपको एंड ऑलरेडी बता रहा हूँ, लाइक अगर आपको कंप्लीट एकदम एडवांस में जाना हो, पूरा कर्ड ऑपरेशन हम कैसे कर सकते हैं यूजिंग ए प्रोफेशनल तरीका, let me know in the comment section. इस वीडियो में थाउजेंड लाइक जरूर कर दीजिएगा, कमेंट कीजिएगा we want Axios, and channel को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलेगा। बट फिलहाल अभी आप इतना समझ लीजिए, कंट्रोल एस सेव कर रहा हूँ। अब कोई भी इस फंक्शन को कॉल करेगा तो हमें हमारा गेट मेथड की मदद से डेटा मिल जाएगा। मैं यहाँ पे चलता हूँ, मुझे कुछ नहीं करना है, अब मुझे इसकी कोई नीड नहीं है क्योंकि एपीआई ऑलरेडी वहाँ पे हैंडल हो रहा है। Axios को मुझे इंपोर्ट करने की नीड नहीं क्योंकि Axios चाहिए ही नहीं, मुझे सिर्फ और सिर्फ वो मेरा फंक्शन चाहिए होगा। This is it, and इसको मुझे इंपोर्ट करना होगा इस पर्टिकुलर पेज के अंदर। अब इसको कहीं पे भी आप एक्सेस कर सकते हो, जस्ट आपको ये फंक्शन पास करना रहता है। मैं अब अगर यहाँ पे चलता हूँ एंड रिफ्रेश करता हूँ एंड बूम गाइस सी, देखो लाइक कुछ करना ही नहीं पड़ा, हमारा हमारा ये काम कर रहा ऑलरेडी, ठीक है। सो या ये थे आपका डिफरेंट तरीका, दो तरीके मैंने आपको बताया, एक नॉर्मल एंड दूसरा ये बहुत यूजफुल तरीका है। अगर आपको पूरा कंप्लीट कोड ऑपरेशन पता चल गया कि कैसे आप इस मेथड के थ्रू कर सकते हो तो आपकी लाइफ बहुत ईजी हो जाएगी।
So this is it guys, आज इस वीडियो के लिए इतना ही एंड I hope video आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। दोनों तरीके मैंने आपको बताया एंड then जो सेकंड तरीका था उसको बहुत, उसके अंदर अभी भी बहुत सारी चीज़ें जो हमें देखना बाकी। सो गाइस अगर आप उसको एकदम डिटेल में देखना चाहते हो एंड चाहते हो मैं उसके ऊपर वीडियो बनाऊँ तो लाइक टारगेट हम रखते हैं सिर्फ वन थाउजेंड लाइक्स का। कमेंट में आप जरूर लिखिए we want Axios and guys channel को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, इससे मुझे बहुत मोटिवेशन मिलती है एंड मुझे प्रेरणा मिलती है कि मैं और ऑसम वीडियोस आप लोगों के समक्ष रख सकूँ। एंड सोर्स कोड बिल्कुल फ्री है तो आप उसको बेफिक्र होकर डाउनलोड जरूर कर लीजिएगा। एंड गाइस मेरा होल कंप्लीट यूट्यूब वीडियोस का अगर सोर्स कोड चाहिए then it's only two forty nine rupees, तो उसको भी आप जरूर चेकआउट कर सकते हो। ऑलराइट गाइस, तो मिलता हूँ मैं आपको कल की वीडियो में। Till then guys, thank you so much, take care.